आप यदि छत्तीसगढ़ के स्टूडेंट हैं, यदि आपने 2024 के अंदर यदि आपने कोई भी व्यापम का एंट्रेंस पेपर दिया है, जैसे कि C G P A T, P A T, P P H T, pre M C A, B S C nursing, ठीक है, इस टाइप के जितने भी एग्ज़ाम्स के लिए यदि आपने 2024 में आवेदन किया है फ्रेंड, तो इसका जो एग्ज़ाम है हाल ही में होने वाला है। तो उसके रिगार्डिंग फ्रेंड बहुत सारे, जैसे ही आपका एग्ज़ाम होगा वैसे ही आपका काउंसलिंग होगा, Choice Filling होगा, Schedule, Schedule बनेगा। तो फ्रेंड इसके रिगार्डिंग कौन-कौन से आवश्यक दस्तावेज लगते हैं या फिर क्या-क्या प्रोसीजर रहता है जब आप Online Form भरेंगे व्यापम में, फिर आप पेपर देंगे, उसके बाद का जितने भी प्रोसीजर हैं वो क्या-क्या लगने वाला है, सब कुछ हम लोग इस वीडियोस में बात करेंगे। तो यदि आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर विजिट किए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए इसी टाइप के इन्फॉर्मेशन देखने के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बात कर लेते हैं कि सबसे पहले यदि आपने व्यापम का फॉर्म भरा है, चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो, P P H T, P E T, P P H T, P A T, P P, P P T या फिर पी ए टी का या प्री MCA, किसी का भी एग्ज़ाम आपने दिया होगा, अभी मतलब Online Form भरा होगा, एग्ज़ाम तो होने वाला है, वीडियो मैं हाल ही में लेके आ रहा हूँ, तो एग्ज़ाम तो होने वाला है। तो इसके कौन-कौन से आवश्यक दस्तावेज लगेंगे, कौन-कौन सी सावधानी आपका रखना है ताकि आपका जो डॉक्यूमेंट है वो रिजेक्ट ना हो। यदि आप एग्ज़ाम क्लियर भी कर लेते हैं, यदि आपके पास वो डॉक्यूमेंट नहीं है तब भी आपका रजिस्ट्रेशन या फिर आपका एडमिशन जो काउंसलिंग होगा वो रिजेक्ट हो सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं फ्रेंड की आपको कौन-कौन से आवश्यक दस्तावेज की ज़रूरत पड़ने वाली है, ठीक है। यहाँ पर इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है कि जैसे ही एग्ज़ाम होगा उसके बाद ये सब चीज़ें आपको ज़रूरत में पड़ने वाली है। तो सबसे पहले फ्रेंड आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको व्यापम का फॉर्म भरना पड़ेगा। जब आप शुरू में व्यापम का फॉर्म भरेंगे, ठीक है, जैसे व्यापम में आपको कोई भी कोई भी एग्ज़ाम के लिए आप एंट्रेंस पेपर के लिए फॉर्म भर रहे हैं, जैसे पीएटी के लिए, PPHT के लिए, तो वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट व्यापम आप व्यापम का फॉर्म भर सकते हैं, तो वहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आप सबसे पहले व्यापम का फॉर्म भरेंगे। फॉर्म भरने के बाद कुछ ही दिन में उसका एग्ज़ाम का Schedule आ जाएगा कि इस डेट को इसका एग्ज़ाम है, तो आप वहाँ पर एग्ज़ाम देंगे, ठीक है, एग्ज़ाम देने चले जाएंगे, एग्ज़ाम देंगे। एग्ज़ाम देने के बाद कुछ ही वन ही मंथ के अंदर उसका रिजल्ट आएगा। तो सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको जो आप व्यापम में फॉर्म भरेंगे तो उसमें एक आपको पीडीएफ मिलेगा। जब व्यापम में आप फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पर एक पीडीएफ मिलेगा, तो उस पीडीएफ को आपको सेव करके रखना है। सबसे पहला काम, उसका एक दो प्रिंट आउट करवा के रख लें, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है जब व्यापम का आप फॉर्म भरते हैं, P P H T, P A T किसी का भी, क्योंकि ये काउंसलिंग के टाइम और जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय ये डॉक्यूमेंट काम आने वाला है, ठीक है, उसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह रहता है। तो पहला डॉक्यूमेंट आपको जब फॉर्म भरेंगे व्यापम में जाकर कोई भी एंट्रेंस पेपर का, तो आप उसका पीडीएफ लेंगे, ठीक है। जब आपका एग्ज़ाम Schedule हो जाएगा, आपका एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाएगा, जब आप एग्ज़ाम दे देंगे तो एग्ज़ाम देने से पहले आपको फ्रेंड आपको जो आपका एडमिट कार्ड आएगा, ठीक है, एडमिट कार्ड का पे, पेपर का डेट आएगा, उसके बाद कुछ ही दिन में उसका एडमिट कार्ड का डेट आ जाएगा। तो आप एडमिट कार्ड को भी डाउनलोड करके रखेंगे। तो एडमिट कार्ड को भी दो तीन दो तीन डाउनलोड करके रखें। और जो आप सेंटर में एग्ज़ाम देने जाएंगे तो वहाँ पर जो एडमिट कार्ड लेके जाएंगे उस एडमिट कार्ड को आप संभाल के रखेंगे, ठीक है। इस चीज़ को याद रखिएगा। उसका आप प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा क्योंकि वहाँ पर नेविगेटर वगैरह का साइन वगैरह रहता है, तो उसे भी आप दो तीन प्रिंट आउट करके रख लेंगे। तो आपका पहला डॉक्यूमेंट हो गया पीडीएफ एप्लीकेशन फॉर्म वाला, दूसरा एडमिट कार्ड। देन अब बात करते हैं हम लोग, जब आपका एग्ज़ाम कंप्लीट हो जाएगा तो कुछ ही दिनों में, एक महीने के अंदर आपका रिज़ल्ट आएगा। तो रिज़ल्ट में क्या होने वाला है, आपका रिज़ल्ट में आपका रैंक कार्ड आएगा, तो उस रैंक कार्ड को भी आपको प्रिंट करके रख लेना है, ठीक है। रैंक कार्ड आएगा तो आपके पास तीन डॉक्यूमेंट हो गया, तो आपको रैंक कार्ड को भी दो तीन प्रिंट करा के रख लेना है। अब ये तो हो गया आपका पूरा रिजल्ट तक का आपका आ गया है। अब कुछ ही दिन बाद आपका क्या होने वाला है, काउंसलिंग होगा, ठीक है। काउंसलिंग के लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, वहाँ पर आपको Choice Filling करनी पड़ेगी, कब आपका Schedule, कौन से राउंड में आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो अब आपका काउंसलिंग के टाइम फ्रेंड या काउंसलिंग के समय ही आप कौन कौन से डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करेंगे मैं बता देता हूँ। इसके बाद आपको ध्यान देना है अपने क्वालिफिकेशन पे ऊपर, जो भी आपका टेंथ एंड ट्वेल्थ का मार्कशीट है वो आपके पास होना चाहिए, उसको सेव करके रखेंगे टेंथ और ट्वेल्थ का। और अब बात करते हैं आपके आइडेंटिफिकेशंस वाले डॉक्यूमेंट की। आपके पास फ्रेंड आधार कार्ड होना चाहिए और आधार कार्ड में जहां तक कोशिश हो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए और साथ ही साथ ईमेल आईडी भी रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए, ठीक है। इसका फ़ायदा ये होगा कि आपका जो स्कॉलरशिप मिलेगा उस समय आपको हेल्प मिलेगा, आपका एनपीसीआई लिंक होगा आपके बैंक के साथ, ठीक है। तो बैंक के साथ एनपीसीआई भी लिंक करवा लीजिए और आपके आधार कार्ड में जो भी नाम है, आपके फादर का नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, वो सेम टू सेम आपके क्वालिफिकेशन वाले रिजल्ट से मैच करना चाहिए, मीन्स कि टेंथ के रिजल्ट से, ठीक है। क्योंकि इसी के बेसिस पे अब सब कुछ होने वाला है। आधार कार्ड में आप स्कॉलरशिप भी भरेंगे, आप काउंसलिंग भी करवाएंगे, तो आपको याद रखना चाहिए। और आपका फ्रेंड जो आपका एड्रेस है वो भी आप अच्छे से सुधार लीजिए। तो आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए और पूरा अपडेटेड होना चाहिए, मोबाइल नंबर, बैंक लिंक होना चाहिए आधार के साथ, इस चीज़ को याद रखिएगा। और आपका आधार कार्ड प्रिपेयर्ड होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं पैन कार्ड की। पैन कार्ड भी आपके पास होना चाहिए क्योंकि पैन कार्ड काउंसलिंग उस मतलब आपकी स्कॉलरशिप में भी काम आएगा, तो आप अभी से ही प्रिपेयर करके रख लीजिए, माइनर वाला बनवा लीजिएगा, ठीक है। वोटर आईडी नहीं बना है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए, इस चीज़ को याद रखना है, ठीक है। टेंथ ट्वेल्थ हो गया और ऊपर के तीन डॉक्यूमेंट्स आपको मैंने बता दिए, ठीक है। आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म, आपका एडमिट कार्ड, आपका रैंक कार्ड, टेंथ ट्वेल्थ का रिजल्ट, देन आपका आ, मैंने आधार कार्ड, पैन कार्ड बता दिया। और आपके पास फ्रेंड डॉक्यूमेंट जो रहेगा वो होने वाला है आपका गैप सर्टिफिकेट। यदि आपने किसी प्रकार का कोई गैप किया हुआ है तो आपको कोर्ट में जाकर एफिडेविट बनवाकर एक गैप सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। तो गैप सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए यदि ज़रूरत पड़ता है तो, तब की केस में।
अब बात करते हैं फ्रेंड, आपका जो नेक्स्ट डॉक्यूमेंट होगा वो होगा आपका कास्ट सर्टिफिकेट। कास्ट सर्टिफिकेट के बेस पे यदि आपने एग्ज़ाम दिया हुआ है तो उसी के हिसाब से आपका कटअप बनेगा। तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के टाइम अपना कास्ट सर्टिफिकेट दिखवाना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा, तभी वो अप्रूव होगा। तो कास्ट सर्टिफिकेट आप अपने पास ज़रूर रखें, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। और फ्रेंड जहाँ तक हो सके अपना पासबुक भी आप ऑन करवा लीजिए, ठीक है, एक पासबुक भी आप क्रिएट करवा लीजिए क्योंकि फ्यूचर में काम आएगा स्कॉलरशिप वगैरह के लिए, तो आप पासबुक वगैरह भी करवा लीजिए, ठीक है, पासबुक वगैरह भी अपना बनवा लीजिए। अब बात करते हैं आप काउंसलिंग करवाएंगे फ्रेंड, तो ये सब डॉक्यूमेंट आपके पास प्रिपेयर्ड हो जाने चाहिए काउंसलिंग के टाइम तक। अब काउंसलिंग के लिए आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, काउंसलिंग में कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपको हम मांगेंगे तो आप उस डॉक्यूमेंट्स को फिल कीजिएगा, भरिएगा। देन आपका काउंसलिंग का फीस, फीस पेमेंट करना पड़ेगा आपको काउंसलिंग का, या फिर जो फर्स्ट पेमेंट होता है वो पेमेंट करना पड़ेगा। देन आपका कुछ दिन बाद फिर आपका फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आएगा कि कौन सा कॉलेज आपको मिल रहा है, ठीक है। यदि आपको फर्स्ट ही राउंड में आपको मन जो आपके पसंद का कॉलेज है वो मिल जाता है तो आप डायरेक्ट ही चॉइस को लॉक करेंगे और अपना आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के लिए जाएंगे। यदि आपको मनपसंद कॉलेज नहीं मिलता है तो आप क्या करेंगे, सेकंड राउंड में जा सकते हैं, थर्ड राउंड में जा सकते हैं। जब आपको सेकंड या थर्ड राउंड में वो कॉलेज मिल जाएगा तो फिर आप उसको लॉक कर देंगे। जैसे ही लॉक करेंगे फ्रेंड, उसके बाद आपको कॉलेज के अंदर जाना पड़ेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के लिए। जैसे आपका मनपसंद कॉलेज मिल गया तो आपकी जो बची हुई फ़ीस है उसको पैड करेंगे आप वहाँ पर जाकर, और साथ ही साथ आपका जितना डॉक्यूमेंट अभी मैंने बताया, शुरू से बताया कि व्यापम का रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो आप रजिस्ट्रेशन करेंगे उस टाइम का, उसके बाद फिर आपका एडमिट कार्ड, फिर आपका रैंक कार्ड, फिर आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड, आपका qualification, gap certificate, caste certificate, निवास प्रमाण पत्र जो भी है, ये सब चीज़ें आपको लगेगी वहाँ पर। तो आप उन सभी डॉक्यूमेंट्स को लेके जाएंगे वहाँ पर, वहाँ पर वेरीफाइड होगा, वेरीफाइड होने के बाद वो सही हो जाते हैं, फिर आपको कॉलेज अलॉट कर दिया जाएगा। उसके बाद आप अपना फर्दर आप अपना एजुकेशन वहाँ कंप्लीट कर सकते हैं। तो फ्रेंड एक काउंसलिंग का स्टेप होता है, सब कुछ मैंने ए टू जेड आपको बता दिया। तो आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, याद रखिएगा इस चीज़ को। टेंथ ट्वेल्थ का रिजल्ट आपके पास होना चाहिए और जो भी टेंथ ट्वेल्थ के अंदर जो भी रिक्वायर्ड परसेंटेज है वो होनी चाहिए आपके पास, ठीक है। ये सभी के लिए रहेगा व्यापम में जितने भी पेपर आप दे रहे हो, P P H T, P E T, P A T, ठीक है, B S C nursing, pre M C A, B S C nursing, जितने भी चीज़ों के लिए आप दे रहे हो वो सभी के लिए काम आने वाला है। तो मैंने ए टू जेड काउंसलिंग का प्रोसीजर बता दिया, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपके लगने वाले हैं 2024 के अंदर, ताकि आपका किसी भी प्रकार का रिजेक्शन ना हो फॉर्म के अंदर। तो ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई भी डाउट है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करें। तब तक के लिए धन्यवाद।